दिल्ली में इस दिवाली पर पिछले साल के मुकाबले 40% कम प्रदूषण हुआ। एयर क्वालिटी की स्टडी करने वाली एजेंसी सफर ने अपने ताज़ा सर्वे में कहा है कि 2014 की तुलना में इस साल दिवाली के दौरान 18 से 22 अक्टूबर के बीच सबसे कम प्रदूषण रहा। दिवाली के 3 दिन के भीतर की एयर क्वालिटी पहले जैसी हो गई। सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली में पटाखों की बिक्री पर बैन लगाया था। इस लिहाज से नतीजे अहम हैं। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के कड़े आदेश के बाद दिल्ली में 30,000 किलो प्लास्टिक की थैलियां जब्त की गई हैं। 1650 लोगों के चालान काटे गए हैं और उन पर 31,80,000 रुपए का जुर्माना लगाया गया है। दिल्ली सरकार के पर्यावरण विभाग ने कार्रवाई का ये आंकड़ा दिल्ली की सारी अथॉरिटी से जुड़ाया है। एनजीटी ने 10 अगस्त को आदेश जारी करके प्लास्टिक की थैलियां रखने और इस्तेमाल करने वालों पर 5,000 का जुर्माना लगाने का आदेश दिया था। दिल्ली में डॉक्टर की पत्नी को गोली मारकर भागे चेन स्नेचर्स का अब तक कोई सुराग नहीं है। वारदात रोहिणी के सेक्टर 6 मार्केट की है। स्नेचर ने जैसे ही प्रियंका गोयल के गले से चेन खींची, प्रियंका ने तुरंत झपट कर उसे पकड़ लिया। खुद को बचाने के लिए स्नेचर ने पहले हवाई फायर किया। प्रियंका फिर भी नहीं डरी तो उसने उसके पैर में गोली मार दी। आसपास कई लोग थे, लेकिन किसी ने बदमाश को पकड़ने की कोशिश नहीं की। दिल्ली की एक महिला ने जोधपुर के महंत सुंदर दास के खिलाफ रेप का मुकदमा दर्ज कराया है। महिला के मुताबिक रेप 2014 में हुआ था। वो 3 साल बाद केस दर्ज कराने की हिम्मत जुटा सकी। दिल्ली के सब्जी मंडी एरिया में सुंदर दास का आश्रम है। महिला आश्रम की केयर टेकर थी। महिला ने पहले छेड़खानी की शिकायत दर्ज कराई थी। 11 दिन बाद महिला ने बयान में बदलाव किया, जिस पर रेप की धारा जोड़ी गई। 1984 के सिख विरोधी दंगों में गवाह आर्म्स डीलर अभिषेक वर्मा ने अपनी जान पर खतरा बताया है। वर्मा ने दिल्ली के मेहरौली थाने में रिपोर्ट लिखाई है कि उसे पॉलीग्राफी टेस्ट रोकने के लिए ईमेल पर धमकी मिली है। वर्मा 84 के दंगों में जगदीश टाइटलर से जुड़े केस में गवाह है। उसे 3 PSO की सुरक्षा मिली हुई है। टाइटलर केस में आज ही कड़कड़डूमा कोर्ट में सुनवाई है। अभिषेक वर्मा ने ईमेल पर मिली धमकी की शिकायत पीएम मोदी, गृह मंत्री राजनाथ और सीबीआई को भी भेजी है। ईमेल में वर्मा के परिवार को भी धमकी दी गई है। इस बीच दिल्ली शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंध कमेटी के प्रमुख मंजीत जीके ने कहा है कि धमकियों का मकसद 84 दंगों की जांच को नतीजे तक पहुंचने से रोकना है। मंजीत ने कहा है कि दिल्ली पुलिस चाहे तो अभिषेक वर्मा को धमकी देने वाले को एक दिन में पकड़ सकती है।
जेएनयू में सेल्फ डिफेंस ट्रेनिंग का छात्राओं के ही एक गुट ने बायकॉट कर दिया। जेएनयू छात्र संघ की अध्यक्ष गीता कुमारी ने कहा है कि कराटे सीखने से यौन उत्पीड़न की घटनाएं नहीं रुक सकती, इसलिए ये ट्रेनिंग बेतुकी है। जेएनयू ने हाल ही में जीएस कैश को भंग करके इंटरनल कंप्लेन कमेटी आईसीसी का गठन किया था। आईसीसी ने दिल्ली पुलिस के साथ 10 दिन का सेल्फ डिफेंस ट्रेनिंग सेशन 23 अक्टूबर को शुरू किया था। मुंबई कांग्रेस अध्यक्ष संजय निरुपम पर मलाड में बिना इजाजत रैली करने को लेकर केस दर्ज हो गया है। मलाड रेलवे स्टेशन के बाहर हुई इस रैली में एमएनएस कार्यकर्ताओं और उत्तर भारतीय फेरी वालों के बीच तीखी झड़प हुई थी, जिसमें कई एमएनएस कार्यकर्ता घायल हुए थे। एमएनएस प्रमुख राज ठाकरे ने निरुपम पर हिंसा भड़काने के आरोप में कार्रवाई की मांग की थी। संजय निरुपम ने आरोप लगाया है कि फेरी वालों के खिलाफ एमएनएस की गुंडागर्दी को फडणवीस सरकार का संरक्षण मिला हुआ है। निरुपम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपने खिलाफ एफआईआर को भी गलत बताया। निरुपम ने कहा कि सभा वाली जगह न तो धारा 144 लागू थी और न ही उन्होंने लाउडस्पीकर का इस्तेमाल किया। कांग्रेस विधायक नितेश राणे के एमएनएस का समर्थन करने पर निरुपम ने कहा कि नितेश राणे अभी बच्चे हैं। मलाड में हुई मारपीट के बाद एमएनएस प्रमुख राज ठाकरे ने अपने घायल कार्यकर्ताओं से मुलाकात की। राज ठाकरे ने मलाड के जानवी अस्पताल पहुंचकर घायल कार्यकर्ताओं के हालचाल पूछे और पूरी घटना का ब्यौरा लिया। हालांकि राज ठाकरे ने मीडिया से बात नहीं की। अस्पताल से निकलकर वो सीधे रवाना हो गए।